दोस्तों, मेरा नाम है Kundan और स्वागत करता हूं आपका हमारे इस YouTube channel updates with Kundan में। जैसा कि आपने टाइटल पढ़ लिया फ्रेंड्स, SBI PO का नोटिफिकेशन आ चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है SBI PO का, रिक्रूटमेंट ऑफ प्रोबेशनरी ऑफिसर। तो आप इस फॉर्म को कब से कब तक भर सकते हैं और क्या है इसकी eligibility criteria, एग्ज़ाम कब होगा और salary क्या रहने वाली है, क्या कुछ पूछा जाएगा एग्जाम में, कितने स्टेजेस में एग्जाम होगा, कौन लोग एलिजिबल हैं। तो फ्रेंड्स सारा कुछ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। फ्रेंड्स अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों में शेयर भी कर देना। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ देख सकते हैं 5 अक्टूबर से लेकर 25 अक्टूबर तक इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। पहली बात तो ये क्लियर हो गई होगी। अब देख लेते हैं यहाँ पे एग्ज़ाम कब होने वाला है। तो देख लीजिए यहाँ पर ऑनलाइन प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम आपका नवंबर या दिसंबर में होने वाला है। कोई भी यहाँ पर फिक्स डेट नहीं बताया गया, अभी टेंटेटिव डेट है कि फर्स्ट या सेकेंड वीक में आपका जो है एडमिट कार्ड आ जाएगा और थर्ड फोर्थ वीक या फिर फर्स्ट सेकेंड वीक दिसंबर में आपका ऑनलाइन प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम हो जाएगा, क्योंकि सेकेंड थर्ड वीक में इसका रिजल्ट भी ये आपका मेंस का जो है आपका कॉल लेटर आएगा और दिसंबर में ही आपका मेंस का एग्ज़ाम हो जाएगा। जनवरी 2022 में आपका मेंस का रिजल्ट आ जाएगा एंड फैब में आपका फर्स्ट या सेकेंड वीक में एडमिट कार्ड आ जाएगा आपका थर्ड फेज यानी कि इंटरव्यू का। इंटरव्यू जिसमें कि आपका ग्रुप एक्सरसाइजेज भी होता है, उसका आपको जो है फरवरी सेकेंड या थर्ड वीक में देखने को मिलेगा और फरवरी या मार्च में आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। Then आप देख सकते हैं ये आपका जो है pre S C S T वालों के लिए है, जो लोग भी प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं उनको। वैकेंसी देख सकते हैं आप कितना आया है। तो यहाँ पे टोटल 2056 वैकेंसी है, जिसमें जो आपका काम की वैकेंसी 2000 है ये। इसमें आप देख सकते हैं जनरल का 300 वैकेंसी है आउट ऑफ 200, यानी 30% वैकेंसी सिर्फ एससी वालों के लिए है, सॉरी एससी वालों के लिए, एससी के लिए 300 वैकेंसी है, एसटी के लिए 150 यानी कि आपका जो है 15% वैकेंसी है, 540 वैकेंसी आपका सिर्फ ओबीसी के लिए है एंड 200 वैकेंसी ईडब्ल्यूएस, 810 वैकेंसी यानी 40% वैकेंसी ऑलमोस्ट आपका जनरल वालों के लिए देखने के लिए मिलेगा यहाँ पे। नेक्स्ट फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसका एलिजिबिलिटी जो है क्राइटेरिया क्या रखा गया है। तो अगर आप 31/12 यानी कि 31 दिसंबर 2021 से पहले आपका ग्रेजुएशन का मार्कशीट आ जाता है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फॉर्म को जो है यहाँ पर कोई भी फिल कर सक फिल कर सकता है, जो लोग ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में हैं वो लोग भी फिल कर सकता है। बस शर्त है कि आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम आपका 31/12/2021 के पहले आपका आ जाना चाहिए।
इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आपका जो है मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, या फिर आपका ऑनलाइन भी है पोर्टल पे तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हो। अब यहाँ पर कोई भी मिनिमम जो है परसेंटेज क्राइटेरिया यहाँ पे नहीं रखा गया है। हालांकि यहाँ पे देखिए बता दिया गया है कि अगर आपका 54.99 है तो आप 55 परसेंट, सॉरी 54.99 है तो आप 54.599 ही लिखेंगे, 55 नहीं लिखेंगे, 59.9 को यहाँ पे 60 नहीं लिखेंगे, will be treated as less than 60 यहाँ पे बता दिया गया। जिनका सी जी पी ए है या जो भी एस जी पी ए मिलता है वो लोग अपने यूनिवर्सिटी के अनुसार मल्टीप्लाई करके लिखेंगे परसेंटेज में। रिलैक्सेशन की बात करें, एज रिलैक्सेशन, पहले तो एज की बात कर लें तो, तो एज यहाँ पर 1 अप्रैल से ही काउंट किया गया है, ये यहाँ पर गड़बड़ है, हालांकि नहीं करना चाहिए था बट इन लोगों ने किया है 1 अप्रैल तक ही काउंट। तो 1 अप्रैल जो है आपका तीस, इक्कीस साल से नीचे नहीं होना चाहिए और 30 साल से ऊपर नहीं होना चाहिए 1/4/2021 को। कहने का मतलब ये है आपका कि 2000 के बाद का डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए और 1991 के पहले का डेट ऑफ बर्थ नहीं होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा, एस सी एस टी हैं तो 5 साल, ओ बी सी के लिए 3 साल, बाकी 15 साल 10 साल। आप देख सकते हैं जैसा एज रिलैक्सेशन होता है वही सेम रहेगा, कोई भी इसमें चेंज नहीं है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं, मेन काम है ये। तो यहाँ पर देखिए जो सेम आपका बैंकिंग का सिलेबस होता है सेम वही रहेगा, English, quant, reasoning, thirty questions, thirty five question, thirty five question total आपका यहाँ ड्यूरेशन भी दिया रखा है। इंग्लिश में आपको 20 मिनट मिलेंगे, मैथ्स में भी 20 मिनट एंड रीजनिंग में भी 20 मिनट। नेक्स्ट आपका जो भी प्रीलिमिनरी एग्जाम क्वालिफाई करेंगे उसमें 10 गुना बच्चे लिए जाएंगे, कैंडिडेट नंबरिंग 10 टाइम्स, यानी कि 20,000 बच्चों को मेंस में बैठने का मौका मिलेगा। मेंस का एग्ज़ाम आपका फिर यहाँ पर देख सकते हैं कैसे 200 मार्क्स का कंडक्ट होता है। साथ ही साथ यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव भी देखने के लिए मिलता है 50 मार्क्स का। तो यहाँ पर 45 क्वेश्चन होता है रीजनिंग में और 60 मिनट्स, 60 मार्क्स का होता है 60 मिनट्स के लिए, एक घंटा आपको मिलेगा। सेक्शनल टाइमिंग भी है इसमें, इसलिए इसमें फिर डीआई होगा आपका 35 क्वेश्चन 60 मार्क्स का 45 मिनट्स में करने का। जीए या बैंकिंग अवेयरनेस, इसमें करंट अफेयर्स और बैंकिंग अवेयरनेस तो दोनों मिलाकर क्वेश्चन रहेंगे, 40 क्वेश्चन रहेंगे टोटल, 40 मार्क्स के रहेंगे और 35 मिनट्स। इंग्लिश की बात करें तो 35 क्वेश्चन रहेंगे 40 मार्क्स के, कुछ क्वेश्चन इसमें 2 मार्क्स के देखने को मिलेंगे, कुछ क्वेश्चन 1 मार्क्स के, और यहाँ पे 40 मिनट ड्यूरेशन रहेगा। सेम उसी तरह से बात करें तो रीजनिंग में भी आपका 45 क्वेश्चन रहेंगे 60 मार्क्स के लिए। तो मतलब कि कुछ क्वेश्चन 2 मार्क्स का, कुछ क्वेश्चन 1 मार्क्स का रहेगा, या फिर सारे क्वेश्चन का वेटेज सेम भी हो सकता है SBI में। हालांकि आईबीपीएस में ऐसा नहीं होता है, उसमें कुछ क्वेश्चन 2 मार्क्स के होते हैं, कुछ क्वेश्चन 1 मार्क्स के। डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज की बात करें तो यहाँ पर 30 मिनट दिया जाएगा आपका फिफ्टी क्वेश्चन, फिफ्टी मार्क्स का। दो इसमें रहेंगे लेटर राइटिंग और ऐसे ट्वेंटी, ट्वेंटी और थर्टी मार्क्स का भी हो सकता है, एक ट्वेंटी मार्क्स का होगा, एक थर्टी मार्क्स का। Selection criteria for phase three आपका जो है यहाँ पे इंटरव्यू के लिए जिनको बुलाया जाएगा वो थ्री टाइम्स रहेंगे बच्चे, यानी कि दस में से सात को मौका मिलेगा मेंस के बाद, सॉरी दस में से तीन को मौका मिलेगा मेंस के बाद, सात लोग रिजेक्ट कर दिए जाएंगे फेज थ्री। अब यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, in view the social distancing and safety measures necessities due to COVID nineteen pandemic, third phase may comprise interview only. अगर कोरोना रहा उस टाइम तो सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू का तीस मार्क्स एंड ग्रुप एक्सरसाइजेज का बीस मार्क्स। अगर कोरोना नहीं रहा तो ये आपका सेकंड वाला होगा, इंटरव्यू का थर्टी मार्क्स और ग्रुप एक्सरसाइज का ट्वेंटी मार्क्स। अगर कोरोना रहा तो आपका सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू होगा, ग्रुप एक्सरसाइज नहीं होगा, क्योंकि ग्रुप एक्सरसाइज में लोग क्लोज क्लोज रहते हैं। नेक्स्ट आपका फाइनल सिलेक्शन आ जाएगा, फिर रिजल्ट पब्लिकेशन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर salary कितनी रहने वाली है, तो salary आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल आपका forty one thousand nine hundred sixty rupees आपका बेसिक पे है, चार इन चार इंक्रीमेंट लग करके मिलेगा आपको यहाँ पर। और टोटल यहाँ पर देख सकते हैं salary आपको ऑलमोस्ट सिक्सटी थ्री के आसपास मिलेगा इन इन हैंड नहीं, टोटल salary फिफ्टी फाइव के अप्रॉक्स आपका इन हैंड भी मिल जाएगा। यहाँ पर आपका मेन चीज़ है कि यहाँ पे आपका बॉन्ड बॉन्ड भी रखा गया, दो लाख रुपया का बॉन्ड है आपका तीन साल के लिए। तीन साल के अंदर अगर आप जॉब को रिजाइन करते हैं तो दो लाख रुपया का आपको बॉन्ड भरना पड़ेगा। नेक्स्ट आपका सेवन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर एग्जामिनेशन फीस रखा गया जनरल और ओबीसी वालों के लिए, एंड एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पर कोई भी फीस नहीं रखा गया, नील है एस सी एस टी वालों के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग भी है यहाँ पे एस सी एस टी वालों के लिए, जैसे मैं बताया एग्जामिनेशन के लिए एस सी एस टी को प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग दिया जाता है, एग्जाम से पहले उनको ट्रेनिंग दी जाती है, दो तीन दिन क्लास करवाई जाती है। नंबर ऑफ चांसेस का ये मेन फैक्टर है यहाँ पे, अगर आप जनरल से हैं तो चार बार से ज़्यादा S B I P O form fill नहीं कर सकते, ओबीसी हैं तो seven times, S C S T को कोई भी रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे नहीं रखा गया। अब काउंट कैसे होगा ये, तो यहाँ पर देखिए साफ साफ शब्दों में लिखा गया है, कैंडिडेट who have already, अगर आपने मैक्सिमम चांस दे रखा है तो आप एलिजिबल तो नहीं है पहली बात। अगर मतलब कि जनरल वाले हैं चार चांस दे चुके हैं तो आप एलिजिबल नहीं है, सात चांस अगर आप दे चुके हैं ओबीसी तो आप एलिजिबल नहीं है। अब इसको काउंट कैसे करना है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख देखिए लिखा गया appearing in preliminary examination will not counted as a chance. अगर आप सिर्फ और सिर्फ प्री एग्जाम में अपीयर हुए हैं तो आपका चांस काउंट नहीं होगा। अगर आपने मेंस भी दे दिया है तो ही काउंट होगा, यानी मेंस अगर आपने चार बार दे दिया है तो आप नहीं दे सकते, इस बार फॉर्म फिल नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपने प्री पाँच बार या चार बार जितना भी दिया है तो आपका वो काउंट नहीं होगा। तो इस बात को ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखना होगा फॉर्म में कि आपने कितना बार जो है पहले दे रखा है, कितना नंबर है काउंट। तो अगर आपका एक भी प्री नहीं निकला है तो आप वहाँ पर जीरो लिखेंगे, अगर आपका एक प्री निकला है तो एक लिखेंगे, दो बार निकला है तो दो लिखेंगे, तीन बार निकला है तो तीन लिखेंगे, फॉर्म में फिल करने के लिए आएगा।
अब अप्लाई कैसे करना है, तो 5 तारीख से लेकर 25 तारीख के बीच में इसको अप्लाई करना है इस वेबसाइट से। इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। नेक्स्ट आपका फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर देख लीजिए, स्कैन करना है फोटोग्राफ, सिग्नेचर और लेफ्ट हैंड। एंड यहाँ पर डिक्लेरेशन थोड़ा चेंज है, आप ध्यान देंगे यहाँ पर डिक्लेरेशन थोड़ा बाकी सारे फॉर्म से चेंज है, तो आप गलती ना करें। डिक्लेरेशन जो यहाँ लिखा गया एज इट इज़ कॉपी करके स्कैन करके लिखते हैं वहाँ पे। ये पहले से आपके पास अगर डिक्लेरेशन लिखा हुआ है तो उसको ना अपलोड करें, क्योंकि यहाँ पर डिक्लेरेशन आप देख सकते हैं थोड़ा सा चेंज करके दिया गया है। लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन देना है, जिनका लेफ्ट हैंड थंब नहीं, if candidate has not having left hand thumb, जिनके पास लेफ्ट हैंड नहीं है, मान लिया एक्सीडेंटली कट गया है, तो वो लोग ही सिर्फ राइट हैंड थंब इंप्रेशन देंगे। बाकी इस फॉर्म में कुछ बताने लायक नहीं है फ्रेंड्स, मैंने उम्मीद करता हूँ सारा कुछ मैंने बता दिया है। एग्जामिनेशन सेंटर आप अपने अनुसार देख सकते हैं, सारे स्टेट में अब अलग अलग एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पर दिया गया है। अगेन वही सारा कुछ इसमें दिया गया है। फोटो कैसा होना चाहिए आपका, फोटो 4.5 इंटू थ्री पॉइंट फाइव होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिए सिग्नेचर जो है ब्लैक इंक पेन से ही करना है, कोई और पेन से ब्लू या रेड से मत करिएगा, ब्लैक इंक पेन से ही सिग्नेचर करना है। और डिक्लेरेशन इंग्लिश में लिखना है और वाइट पेपर पे ब्लैक इंक से डिक्लेरेशन भी लिखना है। Left hand thumb impression white paper पे ब्लैक या ब्लू इंक से आप दे सकते हो, लेकिन आप डिक्लेरेशन और साइन जो है ब्लैक इंक पेन से ही करना है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया होगा, नोटिफिकेशन अच्छा लगा होगा, क्योंकि 2000 प्लस वैकेंसी यहाँ पे, तो अभी से जान लगाकर पढ़ना शुरू कर दीजिए। मोर देन 45 डेज़ के अप्रॉक्स है आपके पास, 45 डेज़ में आप क्रैक कर सकते हो प्रीलिमिनरी एग्जाम। और साथ ही साथ मैं बोलूँगा मेंस की तैयारी करते रहें, क्योंकि प्री के एग्जाम के बाद भी आप मेंस निकालना मुश्किल होता है इसका, क्योंकि SBI PO है सबसे टफेस्ट एग्जाम माना जाता है इसका मेंस का एग्जाम। तो इसका मेंस का साथ ही साथ तैयारी करते रहें। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट. चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, इसी तरह की मैं वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ।